केराना लोकसबा में भाजपा और सपा में काटे का मुकाबला कई इलाकों में दोडी साइकल तो यहां खूब किला कमल देश बर में होट सीट मानी जाने वाली केराना लोकसबा सीट पर मद्दाताओं के बदले रुख ने पर्तियाशियों के गणित को भी उल जाकर रख दिया है इस सीट पर भाजपा सपा में काटे की ठकर है हाला कि कुछ स्तानों पर बसपा का हाती भी दोड़ता नजर आया इस सीट पर सुबह के समय मद्दान धिमा रहा इस बार देखने को मिला की मद्दाताओं ने साइलेंट होकर मद्दान किया जिस भी पर्तियाशी की सेंदमारी अपने कोर वोटरों के अलावा अन्ने में जादा होगी वही जीत दर्ज करेगा मगर इतना साफ है कि हार जीत का अंतर इस बार कम रहने की उमीद है कैराना लोकसबा सीट देश भर में पलायन के मुद्दे को लेकर चर्चाओं में आई थी देश के परधान मंत्र नरेन मोदी हो या फिर मुखे मंत्र योगया रितिनाद डिप्टी सीमके से परसाद मोर्या सभी ने हाल ही में हुए जनसवाओं में पलायन के मुद्दे का जिक्र करते हुए एक वर्क के मगदाताओं को अपनी और करने का प्रियास किया था इस सीट पर भाजपा ने सांसत परदीप चोधरी तो सपा ने इकरा हसन बसपा ने शीपाल लाणा को चुनाव मेदान में उतारा था मुस्लिम बहूल इलाकों में सपा की साइकिल पूरी रफ्तार में दोड़ती ने जर आई मुस्लिम बहूल केराना में सपा की साइकिल दोड़ती ने जर आई गुजर बहूल इलाकों में इस शामली सेहन में दूवी करेन का असर साब दिखाए दिया महीं हमारे चैनल लाजपनी त्यट्टा ने भी चुनाव समाप्त होने के बाद एक सर्वे किया जिसमें जनता से सवाल किया गया था कि कैराना में चुनाव के बाद अब किसकी जीत इस सर्वे में 4300 लोगों ने अपनी राय दी इक्रा हसन को 89% तो परदीब चोधरी को 11% हाला कि इस आकड़े की हम और हमारा चैनल कोई पुष्टी तो नहीं करता क्योंकि ये जनता की राय है महीं आपको बता दे थाना बमन कस्बे में मुस्लिम बहूल बूतो पर सपा की साइकिल दोडती नजर आए तो वैश्य पंजाबी और अन्य विरादियों में बूतो पर कमल खिल रहा था जाट बहूल लौक लिसाड और वहावडी में मदान भाजपा सपा के बटवारे में नजर आया महीं जाटों को गड़ कहे जाने वाले उन छेतर में भी मदान भाजपा का विरोध भी देखने को मिला यहाँ पर भाजपा के साथ साथ सपा और बसपा ने भी वोटों में सेन मारी लगाई महीं बनेडा उग में भाजपा का फूल खिलता नजर आया मुस्लिमों का रुजपान गटबंदन के पक्ष में दिखाए दिया ऐसी का रुजपान वैसे तो बसपा की तरफ रहा लेकिन भाजपा और सपा ने भी इन वोटों में सेन लगाती नजर आई स्वन और ओबीसी मदाताओं में मोधी फैक्टर का असर नजर आया मदाताओं के बदले रूक ने इस बार परत्याशों को गनीत पूरी तरीके से बिगाड कर रख दिया है हाला कि ये तो मदगन्या के बाद ही कहा जा सकता है कि कैनाना लोग सबा सीट पर जीत का सहराब की बार किसके सिर बनने वाला है आपको क्या लगता है आप भी अपनी राई दीजे इस कबर को लाइक कीजे शेर कीजे साथ ही हमारे चैनल राजनीती अड़ा को अभी सब्सक्राइब कर लीजे